Hello friends, welcome to free grammar classes. In this video we will learn about noun and its kinds. Let's start. Noun. सबसे पहले जानते हैं noun क्या है। A noun is a word used for naming a person, a place or an object that we can hear, see, touch, smell, taste, think of or feel about. Noun किसी भी व्यक्ति का नाम हो सकता है, किसी स्थान का नाम हो सकता है, किसी वस्तु का नाम हो सकता है जिसे आप सुन सकते हो, देख सकते हो, छू सकते हो, स्मेल कर सकते हो, टेस्ट कर सकते हो, उसके बारे में सोच सकते हो या महसूस कर सकते हो। वो किसी भी चीज़ का नाम हो सकता है। तो इसलिए हम इसे साधारण भाषा में कह सकते हैं naming words are known as noun. तो किसी भी चीज़ का जो नाम है वो noun है। आइए इसे कुछ एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो सबसे पहले नेम ऑफ पर्सन्स, उसमें हमने देखा शीला और सलमान। नेक्स्ट है name of birds, pigeon, sparrow and crow, ये हमारे बर्ड्स के नेम हो गए। Name of animals, dog, cow, deer. Next name of places, Meerut, Hyderabad. Next name of things, वस्तुओं के नाम, laptop, mobile, pen. Next name of ideas, love, hate, courage. तो कोई भी नाम, चाहे वो किसी पर्सन का है, चाहे बर्ड्स का है, चाहे एनिमल्स का है, चाहे प्लेस का है, चाहे किसी ऑब्जेक्ट का है, चाहे किसी आइडियाज़ का है, जो आप सोच सकते हो या उसके बारे में फील कर सकते हो, उसे हम noun कहते हैं। तो अब है हमारे पास noun की टाइप्स। तो noun कितने टाइप्स के होते हैं? सबसे पहले है प्रॉपर noun, जिसे हम हिंदी में व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। नेक्स्ट है कॉमन noun, जिसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। नेक्स्ट है Collective noun, जिसे हम समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। नेक्स्ट है Material noun, जिसे हम वस्तुवाचक संज्ञा कहते हैं। और लास्ट में है एब्स्ट्रैक्ट noun, जिसे हम हिंदी में भाववाचक संज्ञा भी कहते हैं। अब हम इन सभी नाउन्स को अलग-अलग करके उसकी एक्सप्लेनेशन करेंगे।
तो सबसे पहले है Proper noun. Proper मतलब विशेष। तो a proper noun denotes one particular person or a thing as distinct from every other one. Hence a proper noun is a person's own name. तो Proper noun जो है एक पर्टिकुलर पर्सन का नेम हो सकता है, पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का नेम हो सकता है, पर्टिकुलर प्लेस का नेम हो सकता है, और वही नेम जो है उसे बाकी सबसे अलग करता है। मतलब ये उसका जो है अपना नाम होता है। अब proper noun starts with a capital letter, और ये हमेशा ही कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है। तो कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। सतीश, सतीश क्या है? Name of a particular person. तो पर्सन तो बहुत सारे हैं, तो लेकिन जो सतीश है वो एक स्पेशल पर्सन का नेम है, इसलिए ये Proper noun है। नेक्स्ट है Tapti, name of a particular river. तो इसमें और भी एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, मैंने एक एक एग्जाम्पल ही दी है आपको। जैसे Ganga है, यमुना है, सरस्वती है। तो जो किसी पर्टिकुलर रिवर का नेम है वो जो है Proper noun है। ऐसे name of a particular city Kolkata, like Mumbai, Ludhiana और भी आ सकते हैं। नेक्स्ट है name of a particular country India. तो ये जो है हमारे Proper noun हो गए। तो आइए अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो है हमारा Common noun, जिसे हम जातिवाचक संज्ञा के नाम से जानते हैं। A common noun denote not one person or thing in particular, but it is common to any and every person or thing of the same kind. तो जो Common noun है वो किसी स्पेशल पर्सन या थिंग को डिनोट नहीं करता है, ये पूरी की पूरी एक जाति के बारे में हमें बताता है। जैसे हम इसे कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। बॉय, अब बॉय जो है ये क्या है? Common noun है। अब Common noun क्यों है ये? क्योंकि ये है common word for Ram, Shyam, Suresh, Mukesh etcetera. जितने भी मेल हैं उनको हम बॉय के नेम से जानेंगे, ठीक है। ऐसे ही हम कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं। Common word for Geeta, Sita, Meeta, Neeta etcetera.
तो इन सभी के लिए एक कॉमन वर्ड क्या हो गया? गर्ल हो गया। ये सभी गर्ल है। लेकिन जब हम इसको बोलेंगे गीता तो ये प्रॉपर NOUN हो जाएगा। लेकिन जब हम इन चारों के लिए किसी एक कॉमन वर्ड का यूज करेंगे तो ये Common NOUN हो गया। ऐसे ही हमारे पास common word for Ludhiana, Kolkata, Mumbai etcetera, तो ये इसके लिए कॉमन वर्ड हमारे पास हो गया सिटी। तो नेक्स्ट है common word for Punjab, Goa, UP, MP etcetera, इसके लिए कॉमन वर्ड क्या है? states. ऐसे ही common word for Rajdhani express, Shatabdi express, तो इसके लिए कौन सा वर्ड है? train. तो जब हम किसी स्पेशल वन पर्टिकुलर थिंग के बारे में बात करते हैं तो वो हमारा प्रॉपर NOUN होता है। और जब हम 10, 15, 50 चीज़ों के लिए एक कॉमन वर्ड का यूज करते हैं तो उसे हम Common NOUN कहते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो है Collective NOUN। Collective नाम से ही पता लग रहा है कलेक्शन, मतलब किसी चीज़ के समूह को हम Collective NOUN कहते हैं। A collective noun is the name of a number or collection of person or thing taken together, one described as one whole. तो जब हम किसी चीज़ों को इकट्ठा करके और उनके लिए कोई एक नाम देते हैं तो उसे हम Collective NOUN के नेम से जानते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। फर्स्ट है टीम। टीम क्या है? एक Collective NOUN है। अब टीम क्या है? कलेक्शन ऑफ प्लेयर्स, या हम बोल सकते हैं ग्रुप ऑफ प्लेयर्स। तो ये हमारी टीम हो गई। और क्या हो सकता है? ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स को ग्रुप को हम क्या बोलेंगे? क्लास। तो क्लास भी जो है हमारा वो Collective NOUN हो गया। और देखते हैं ग्रुप ऑफ बुक्स। तो बुक्स के जो कलेक्शन है उसको हम क्या बोलेंगे? लाइब्रेरी। नेक्स्ट है group of people listening something. ऐसे लोगों का समूह जो इकट्ठे होकर किसी चीज़ को सुन रहा है उसको हम क्या कहते हैं? ऑडियंस। नेक्स्ट है group of people gathered for same purpose. किसी खास मकसद के लिए जब कुछ लोग एक जगह पे इकट्ठा होते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? असेंबली। तो ये सारे के सारे team, class, library, audience, assembly एक ग्रुप को के बारे में बता रहे हैं, इसलिए हम इन्हें Collective Noun कहेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो है Material Noun। Material means वस्तु, वस्तुवाचक संज्ञा।
A material noun denotes the matter or substance of which things are made. Material noun उसे कहते हैं जिस मटेरियल से कोई वस्तु बनी होती है।
तो आइए अब हम इसे भी कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। सबसे पहले है wood. It is use to make doors, windows, furniture etcetera. तो क्योंकि वुड से दरवाजे, खिड़कियाँ या और भी फर्नीचर बनाया जाता है, तो इसलिए जो वुड है वो हमारा Material Noun हो गया। नेक्स्ट है iron. It is use to make machines, tables, tools etcetera. Iron के हेल्प से मशीनें बनती हैं, table बनते हैं, टूल्स हथियार बनते हैं, इसलिए जो आयरन है ये भी हमारा Material Noun है। नेक्स्ट है gold. It is use to make ornaments, statues, domes etcetera. तो जो गोल्ड है वो हमारा गहने बनाने के काम आता है। कोई स्टैचू जिसे हम हिंदी में बुत कहते हैं वो बनाने के काम आता है। डोम्स जैसे हरमंदर साहब हो गया, सोमनाथ टेम्पल हो गया, अब इनके ऊपर जो है वो सोने की परत चढ़ाई हुई है, तो इसलिए जो हमारा गोल्ड है वो हमारा Material Noun है। तो आइए अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो है एब्स्ट्रैक्ट Noun। एब्स्ट्रैक्ट Noun जिसे हम हिंदी में भाववाचक संज्ञा कहते हैं। An abstract noun is usually the name of a quality, action, idea और स्टेट। ये किसी गुण का नाम हो सकता है, किसी एक्शन का नाम हो सकता है, किसी आइडिया, विचार का नाम हो सकता है, या किसी स्थिति का नाम भी हो सकता है। An abstract noun can only be felt और थॉट। इसे हम केवल महसूस कर सकते हैं या इसके बारे में केवल सोच सकते हैं। While other four nouns can be seen और हर्ड और टच्ड। लेकिन जो हमने पिछले चार noun पढ़े, proper noun, common noun, material noun, collective noun, इन्हें हम देख सकते हैं, सुन सकते हैं और छू भी सकते हैं।
तो आइए इसे भी कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। इसके एग्जाम्पल्स हैं cleverness, darkness, honesty, bravery, laughter, hatred etcetera. तो किसी की जो चतुराई है या अंधेरापन है, ईमानदारी है, बहादुरी है, इसे जो है हम छू नहीं सकते, ठीक है, इसे हम केवल महसूस कर सकते हैं। तो इसलिए ये सभी जो है वो भाववाचक संज्ञाएं हैं। Noun को हम दो और कैटेगरीज में बांट सकते हैं, जिसे कहते हैं काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन्स। क्या मतलब है इसका? सबसे पहले countable noun. Nouns that can be counted are called countable nouns. वे नाउन्स जिसे आप गिन सकते हैं उसे हम काउंटेबल नाउन्स कहते हैं। आइए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, जैसे school, river, book, bus, apple, snake etcetera. ये एक भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, हजार भी हो सकते हैं। तो क्योंकि ये गिने जा सकते हैं इसलिए इन्हें हम काउंटेबल noun कहते हैं। नेक्स्ट है uncountable noun. Nouns that can not be counted are called uncountable noun. ऐसे नाउन्स जिन्हें आप गिन नहीं सकते उन्हें हम अनकाउंटेबल noun कहते हैं। For example sugar, milk, salt, rice etcetera. तो चीनी हो गई, दूध हो गया, नमक हो गया, चावल हो गया, इन चीज़ों को आप कभी भी गिन नहीं सकते, इसलिए इन्हें हम अनकाउंटेबल noun के कैटेगरी में रखते हैं। आइए और एग्जांपल्स या noun की कुछ और कैटेगरीज देखते हैं। Noun इट्स नंबर्स। तो काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल, तो जो चीज़ें काउंटेबल है उनमें आते हैं नंबर्स। तो नंबर्स के कैटेगरी के आधार पे नाउन्स दो तरह के होते हैं। सबसे पहले singular number and plural number. Singular number क्या है? A noun that denotes one person, one thing और one place is said to be in the singular number. एक noun जो हमें एक आदमी, एक वस्तु या एक जगह के बारे में बताए उसे हम सिंगुलर नंबर के नाम से जानते हैं। Examples, Book, school, page, note, street, lake, apple, war, day etcetera. ये सभी हमें एक किताब, एक school, एक पेज, एक नोट, एक स्ट्रीट, एक लेक, एक apple के बारे में बता रहे हैं, मतलब किसी एक चीज़ के बारे में बता रहे हैं, इसलिए इन्हें हम सिंगुलर नंबर की कैटेगरी में रखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास plural number. A noun that denotes more than one person, place or thing is said to be in the plural number. तो एक noun जो एक से ज़्यादा व्यक्तियों के बारे में, जगहों के बारे में या वस्तुओं के बारे में बताए, उसे हम प्लूरल नंबर के नाम से जानते हैं। एग्जाम्पल्स है books, schools, page, notes, streets, lakes, apples, wars etcetera. तो ये सभी हमें एक से ज़्यादा किताबें, school, पेज आदि के बारे में बता रहे हैं, इसलिए ये प्लूरल नंबर है। तो आइए अब हम noun की कुछ और कैटेगरीज के बारे में देखते हैं। Noun its genders. Genders क्या है? Gender tells us whether a noun belongs to the male sex, female sex और to the neither of the two. Gender हमें ये बताता है कि जो ये noun है ये मेल है, फीमेल है या इन दोनों में से कुछ भी नहीं है। तो मेल, फीमेल या नीदर ऑफ टू के बेस पे जो noun है वो चार तरह के होते हैं, या हम कह सकते हैं कि gender जो है वो फोर टाइप्स के होते हैं। सबसे पहले है masculine gender. A noun that denotes a male sex said to be of the masculine gender. जो noun हमें किसी पुरुष के बारे में, पुरुष लिंग के बारे में बताता है, उसे हम मस्कुलिन gender के नेम से जानते हैं। एग्जाम्पल्स हैं boy, dog, horse, ox, lion, tiger, man etcetera. Second type जो है हमारी वो है feminine gender. A noun that denotes a female sex is said to be of the feminine gender. एक संज्ञा जो किसी स्त्रीलिंग के बारे में बताती है उसे हम फेमिनिन gender या स्त्रीलिंग कहते हैं। एग्जाम्पल्स हैं girl, bitch, mare, woman, lioness, tigress etcetera. Next है हमारे पास common gender. A noun that denotes both the sexes is the common gender. एक noun जो हमें दोनों ही सेक्स के बारे में बताता है, उसे हम कॉमन gender कहते हैं। कुछ एग्जांपल्स के थ्रू समझते हैं। बेबी, अब जो बेबी है वो मेल भी हो सकता है और फीमेल भी हो सकता है। वैसे ही जो पेरेंट्स हैं, पेरेंट्स में फादर एंड मदर जो हैं दोनों ही इंक्लूड होते हैं, तो ये मेल भी है और फीमेल भी है। तो जो वर्ड मेल और फीमेल के लिए कॉमन यूज किए जाते हैं उन्हें हम कॉमन gender कहते हैं। ऐसे ही हमारे पास कज़न हो गया, टीचर हो गया और doctor हो गया। वैसे doctor जो है वो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है। नेक्स्ट हमारी जो टाइप है वो है neuter gender. A noun that denotes a lifeless thing having neither male nor female is said to be neuter gender. एक ऐसा noun जो ना मेल है ना फीमेल है, मीन्स उसमें लाइफ नहीं है, उन्हें हम न्यूटर gender कहते हैं। एग्जाम्पल्स है book, table, river, pen, computer etcetera. तो इसके साथ हमारा जो noun का टॉपिक है यहाँ पे ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम किसी और टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।